नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel पशुधन किसान में फिर से स्वागत है और आज मैं आपके लिए फिर एक बार नया वीडियो लेकर आया हूँ। आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ वह थनैला के दौरान बंद हो चुके जो थन है उसको किस तरह से teat siphon या फिर teat cutter की सहायता से खोला जा सकता है, इस पर आधारित है। तो यदि आप मेरे चैनल पर यदि पहले बार आए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ जो बेल आइकन का जो बटन दिया हुआ है उसे भी प्रेस कर लें, ताकि जैसा ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं बिना किसी परेशानी के आप तक वह वीडियो पहुंच सके और आपको उसका फ़ायदा हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो डिस्कशन चालू करते हैं। तो जो आप ये गाय दिखाई दे रही है, आगे आपको वीडियो में मैं बतलाऊंगा कि किस तरह से जो बंद हो चुकी काड़ी है उसको teat siphon या फिर teat cutter डाल करके खोल सकते हैं। तो उसके लिए तो दोस्तों सबसे पहले ज़रूरी बात यह है कि आपके पास teat siphon या फिर teat cutter का होना ज़रूरी है। साथ ही साथ आपको एक या दो बार डॉक्टर जो आ, कर रहे हों ओपन, उसको ऑब्जर्व करना भी बहुत ज़रूरी है। बिना उसके ऑब्जर्वेशन के अगर आप डालते हैं तो परेशानी हो सकती है। जैसे देखिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं सबसे पहले तो teat siphon डाल के देखता हूँ कि इसमें ब्लॉकेज कितना है। तो जैसे ही मैंने इसमें teat siphon डाला तो इसमें ब्लॉकेज जो थी वो स्टार्टिंग पॉइंट पर ही था, जिसके कारण से वो बड़ी आसानी के साथ अंदर चला गया। लेकिन अगर अगर ब्लॉकेज अगर अंदर की ओर हो, उस स्थिति में मेरे हाथ में एक और एक लंबी सी पाइप दिखाई दे रही होगी आपको, वो teat cutter है, उसकी सहायता से आप उस ब्लॉकेज को खोल सकते हैं। लेकिन यह आप तभी यूज़ करेंगे जब उसमें फाइब्रोसिस ना हुआ हो। अगर फाइब्रोसिस हो गया होगा उस स्थिति में teat siphon या फिर टीट teat cutter का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर उस कंडीशन में आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो उसमें से ब्लड आने लग जाएगा।
तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरे वीडियो पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ ज़रूरतमंद जो किसान हैं उनको यह वीडियो शेयर भी कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए इस तरह के बीमारियों से संबंधित तो प्लीज़ कमेंट करके बतलाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।